तो दोस्तों, इधर भी काफ़ी ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रही है कि सर प्लीज़ दिवाली पर वीडियो बनाइए। हालांकि मैंने पिछली वीडियो दिवाली पर ही बनाई थी, मैंने झालर को डिज़ाइन से चलाने वाली मशीन बनाई थी, लेकिन उसी वीडियो को, उसी वीडियो के नीचे बहुत से लोगों ने लिखा कि सर प्लीज़ कोई दिवाली पर और वीडियो बनाइए। तो चले फ्रेंड्स, मैं आप ही लोग के रिक्वेस्ट को देखूंगा और अभी जब तक दिवाली नहीं आ रही है मैं ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करूँगा दिवाली पर वीडियो बनाने की। सब तो नहीं, लेकिन मैं कोशिश करूँगा ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो दिवाली पर ही रहे। तो ये वीडियो भी फ्रेंड दिवाली पर ही है। यहाँ पे मैंने एक एलईडी डेकोरेट लाइट बनाया है, जो कि जो घरों में जो एलईडी लाइट होती है उसकी मदद से यहाँ पे मैंने इसे बनाया। तो चले फ्रेंड्स, ये बहुत शानदार लाइट है। तो चले अभी फ्रेंड्स वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं इसको कैसे बनाते हैं। तो हेलो दोस्तों, मैं हूं शुभम और आप देख रहे हैं हमारा कूल एक्सपेरिमेंट। तो चले फ्रेंड वीडियो को शुरू करते हैं।
तो दोस्तों इसको बनाने के लिए सबसे पहले जो आपके घरों में जो ख़राब एलईडी बल्ब होगी आप उसको ले लेना और इसके ऊपर की ये, ये जो ऊपर वाली कैप दिख रही हो इसको हमें कुछ इस तरीके से दबा करके निकाल देना है। तो बहुत से एलईडी की ये बहुत ज़्यादा टाइट होती है, अंदर गोंद से चिपकी होती है, ये आसानी से नहीं निकलती। तो कुछ की तो निकल जाएगी, कुछ की नहीं निकलेगी। तो जैसा कि आप इसको देख रहे हो ये नहीं निकल रही है, तो मैं आपको इसको निकालने का तरीका बता दे रहा हूँ। इन दोनों के बीच में एक ज्वाइंट होता है, जो ऊपर कैप है और नीचे बल्ब है, इन दोनों के बीच में ज्वाइंट होता है। ठीक हमें इस ज्वाइंट पे कोई नुकीली चीज़ रख के हमें ऊपर से ठोकनी है, जैसे कि ये आप देख रहे हो। तो इसको हम ज्वाइंट पे रख के ऊपर हम हथौड़े से ठोकेंगे और ये उसके अंदर घुस जाएगी। तो उसी तरह लाइन बाय लाइन थोड़ी थोड़ी दूर पे हमें बार बार इसे ठोकना है। तो इस तरीके से करके ये फिर थोड़ा मेहनत का काम है ये, तो फिर उसके बाद ये निकल जाएगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इसे हमने निकाल दिया है और उसके बाद ये जो इसके अंदर की ये वाली जो प्लेट होगी उसे हमें खोल देना है और इसके अंदर जो जो भी कनेक्शन होगा उसको हमको काट देना है और इसके अंदर की जो मशीन है उसे हम बाहर निकाल लेंगे। तो कभी कभार तो ईज़िली बाहर निकल जाती है, कभी कभार ईज़िली बाहर नहीं निकलती, इसे तोड़ तोड़ के बाहर निकालना पड़ता है। तो इसे अंदर से हम पूरा खाली कर देंगे और इसके ऊपर की ये वाली जो एलईडी है इसे भी हमें हटा देना है। इसके नीचे एक पेस्ट लगा होगा तो उसे हम पोंछ लेंगे। तो यहाँ पे मैं इसे हटा दे रहा हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हो जैसे मैं इसे हटा रहा हूँ यहाँ पे एक पेस्ट लगी हुई है, तो इसे हमें हटा देना है। तो अभी फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हो इस तरीके की मैंने एक रेड रेड ब्लू और ग्रीन तीन तरीके की एलईडी ली है और तीनों को मैंने वायर कनेक्शन कर दिया है और तीनों को मैंने पैरेलल कनेक्शन में जोड़ा है, यानी कि जितने भी प्लस है वो सब एक साथ है और जितने भी माइनस है वो सब एक साथ मैंने जोड़ दिए हैं। तो इस तरीके से हमको जोड़ करके इसके अंदर से जो यहाँ पे एक होल है इसके अंदर से हमें इस तरीके से बाहर निकाल देना है। और इन तीनों को हम डायरेक्ट नहीं चिपकाएंगे एल्यूमिनियम पे, क्योंकि जो भी प्लस माइनस है हमारा वो शॉर्ट हो जाएगा। तो सबसे पहले हम सेल जो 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 तार वाला जो टेप होता है उसको हमें तीनों पे इस तरीके से चिपका देना है और इसके ऊपर हम बल्ब को फेविक्विक से चिपका देंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमने इसे चिपका दिया है और इसके पीछे की जो वायर है यहाँ पे हम इसे थोड़ा छोटा कर देंगे।
और यहाँ पे फ्रेंड्स आप देख सकते हो हमने इस तार को छोटा कर देने के बाद यहाँ पे मैंने एक रजिस्टर लगा दिया है, जो कि इसी एलईडी को बल्ब को जलाने के लिए एक मैंने दुकानदार से एक रजिस्टर मांग लिया था, तो उन्होंने ये रजिस्टर मुझे दिया है। सॉरी फ्रेंड, मुझे नहीं पता कि इसका रजिस्टर का नाम क्या है, क्योंकि मैं इलेक्ट्रीशियन नहीं हूँ। तो जितना मुझे जानकारी है मैंने उनसे इसका रजिस्टर मांग लिया था, तो उन्होंने मुझे दे दिया है। तो इस रजिस्टर को हमें इसके अंदर लगा देना है और दो वायर ऊपर से कनेक्ट कर देना है। और यहाँ पे आप देख सकते हो जो बल्ब के ऊपर की ये जो ये दोनों पॉइंट है, इन्हें हमें आसानी से ये प्लास से इस तरीके से निकल जाएगी। और इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो इसके नीचे आपको दो इस तरीके को होल मिलेगा। तो ये होल फ्रेंड्स काफ़ी छोटा है, आपको इसको सबसे पहले थोड़ा बड़ा कर लेना है ताकि इसके अंदर से जो वायर है वो जा सके। और इस होल को बड़ा कर देने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो ये होल को मैंने बड़ा कर दिया है। और इसको बड़ा कर देने के बाद ये दोनों वायर है, इसको हम उस होल के अंदर से निकाल देंगे और इसकी कैप को ऊपर से बंद कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने इसे सबको फिट कर दिया है, एडजस्ट कर दिया है। और ये आप देख सकते हो इसके पीछे की जो वायर है वो उन दोनों होल्स में से इस तरीके से बाहर निकली हुई है। और सबसे पहले फ्रेंड्स हम इसे एक बैटरी से चला के देख लेंगे, ये क्योंकि ये बैटरी से ही चलता है। और जब वो चलने लगे तो अभी इसके कैप के ऊपर हमें कुछ होल करने हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं कुछ निशान लगा दे रहा हूँ। और निशान लगा देने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से मैंने निशान लगाया। और यहाँ पे मैंने थोड़ा मोटा साइज़ का एक ड्रिल बीट ले लिया है और इसको हमें जहाँ जहाँ भी निशान लगाया सब पे हमें होल कर देना है। तो आप अपने ज़रूरत अनुसार ले सकते हो, वैसे आप जितना मोटा होल रखोगे उतना ही देखने में प्यारा लगेगा। तो यहाँ पे मैंने इसे इतना मोटा होल रख दिया है, ज़्यादा पतला आपको नहीं रखना। अभी फ्रेंड जो सिरिंज के आगे का इस तरीके का जो कैप होता है उसको हमें निकाल लेना है और इसे हम ऊपर से थोड़ा कट कर देंगे। और इसके नीचे वाला ये वाला जो हिस्सा है, ये आप देख रहे हो जो इसका ये वाला हिस्सा है, इसको सबसे पहले हम जो सैंड पेपर होता है उससे घीस के बिल्कुल प्लेन कर देंगे नीचे से। तो ये बिल्कुल स्मूथ हो चुका है। अब हम इसके अंदर ग्लूगन से थोड़ा ग्लू भर देते हैं और इसमें ग्लू भर देने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो जो इस तरीके की जो मोटर है, मैं इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। अगर आप परचेस करना चाहते हो, इसका रेट देखना चाहते हो, वहाँ जाके देख सकते हो। हमें इसके साफ्ट में इसको इस तरीके से बिल्कुल सीधा डालना है, ध्यान रखना है बिल्कुल सीधी होनी चाहिए, थोड़ा सा भी ये टेढ़ा नहीं होना चाहिए। और जो इसके ऊपर की जो ग्लू है इसको हम क्या करेंगे, जो हमने यहाँ पे एलईडी लाइट बनाई थी इसके पीछे हमें इस तरीके से चिपका देना है। लेकिन फ्रेंड्स अभी ये केवल चिपकाने पे मत जाना, ये अभी मजबूत नहीं है। मैं अभी आप लोग आगे बताने वाला हूँ कि किस तरीके से मजबूत होगा, ये बाद में निकल जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पे जो एक्स्ट्रा ग्लू आपको निकले हुआ है यहाँ पे आप देख सकते हो, इसको हमें हटा देना है।
तो इसको हटा देने के बाद यहाँ पे ये आप देख सकते हो जो इस तरीके की जो एरल डाइट होती है उसका मिक्सचर हमें तैयार कर लेना है। और इस यहाँ पे जहाँ पे हमने चिपकाया था ग्लूगन से उसके चारों तरफ हमें एरल डाइट से अच्छे से चिपका देना है। और अच्छे से चिपका देने के बाद हम इसे कम से कम पंखे के नीचे 24 घंटे के लिए छोड़ेंगे, तब जाके मजबूती से चिपक पाएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने सपोर्ट के लिए टेप लगा दिया है और मैं सपोर्ट के लिए मैंने यहाँ पे टेप लगा दिया है। और जो हमारा ये जो तार वाला टेप होता है इसके ऊपर हम इस तरीके से रख देंगे तो ये हमारा स्टैंड की तरह खड़ा हो जाएगा और इसे हम पंखे के नीचे 24 घंटे के लिए छोड़ देंगे तो ये हमारा सूख जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हो ये अच्छे से सूख चुका है। और यहाँ पे आप देख सकते हो जो एल्यूमिनियम की जो सीट होती है उसे मैंने ले लिया है और इसे मैंने पतला सा इस तरीके से काट लिया है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स मैंने दो पीसेस इस तरीके से लंबे लंबे में काटे हैं। तो इन दोनों को हमको क्या करना है, मोटर के ऊपर लगाना है, लेकिन मोटर के ऊपर हम डायरेक्ट नहीं लगाएंगे क्योंकि वो शॉर्ट हो जाएगा, वहाँ पे हमें वायर कनेक्ट करना है। तो सबसे पहले हमें इसके ऊपर जो तार वाली टेप होती है उसे लपेट देना है। और यहाँ पे मैंने दो इस तरीके का तार ले लिया है और जो हमने एल्यूमिनियम का जो लंबा वाला टुकड़ा इस तरीके से कट किया था उसके ऊपर हमें दोनों में तार जोड़ देना है और मोटर के चारों ओर हम इस तरीके से लपेट देंगे। और इसके बाद इस टुकड़े को हमें कैंची से काट करके फेविक्विक से चिपका देना है। और फ्रेंड्स आपको ध्यान रखना है फेविक्विक से चिपका देने के बाद हो सकता है कि इसके ऊपर करंट ठीक से फ्लो ना करे, तो आप उसे किसी चीज़ की मदद से घींच देना तो वहाँ पे करंट फ्लो करने लगेगा। तो यहाँ पे इसी तरीके से मैंने दो, दो जो हमने एल्यूमिनियम्स काटा था उन दोनों को चिपका दिया है इस तरीके से राउंड में। और दोनों में मैंने एक में ब्लैक वायर और एक में रेड वायर पहले से मैंने कनेक्ट कर दिया है क्योंकि इसमें सोल्डरिंग आयरन नहीं होगा, मैं पहले आप लोगों को बता दे रहा हूँ। और यहाँ पे इस तरीके से मैंने एक जो एल्यूमिनियम फॉयल होता है उसका इस तरीके से मैंने एक टुकड़ा कट कर लिया है। और यहाँ पे आप देख सकते हो जो इसके ऊपर की जो वायर है ये वायर ऊपर नहीं दिखनी चाहिए, वायर ढका हुआ होना चाहिए। तो आप इस तरीके से वायर को एल्यूमिनियम सीट से इस तरीके से ढक सकते हो। तो यहाँ पे आप फेविक्विक से चिपका करके इसे ढक देना, क्योंकि फ्रेंड्स अगर यहाँ पे वायर ओपन रहेगी तो अभी हम लाइट कनेक्ट करेंगे नीचे तो लाइट इसी से कनेक्ट रहेगा और ये बार बार जलेगा बुतेगा। तो इसको कंटिन्यू रखने के लिए हम वायर के ऊपर एल्यूमिनियम सीट को चिपका देते हैं ताकि लाइट हमारी कंटिन्यू जलती रहे। और यहाँ पे जो लाइट है हमारी उसकी वायर को मैंने कट कर लिया है और यहाँ पे मैंने दो पतले पतले एल्यूमिनियम सीट और कट कर लिए हैं। तो इन दोनों पे हमें वायर को कनेक्ट कर देना है इस तरीके से। तो यहाँ पे मैंने दोनों में वायर कनेक्ट कर दिया है और फिर हम वायर में सोल्डरिंग आयरन करेंगे। ध्यान रखना है जो एल्यूमिनियम की जो सीट है उसमें सोल्डरिंग आपकी नहीं होगी तो हम वायर में सोल्डरिंग कर देंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हो जो पीवीसी पाइप की जो सीट होती है मैंने एक छोटा और एक बड़ा इस तरीके का टुकड़ा ले लिया है और इसके ऊपर पीछे के साइड में हम यहाँ पे इसे फेविक्विक से चिपका देंगे।
इस एल्यूमिनियम सीट को। तो दोनों टुकड़ों में हमें दोनों एल्यूमिनियम सीट को इस तरीके से चिपका देना है और उसके बाद इसे हम बल्ब के नीचे वाले साइड में चिपका देंगे। लेकिन सबसे पहले हम एल्यूमिनियम की जो सीट चिपकाए इसे हमें 90 डिग्री में इस तरीके से मोड़ देना है। यहाँ पे एक मैंने मोड़ दिया है, दूसरे को मैं आप लोग को पास से मोड़ के दिखा दे रहा हूँ ताकि आप लोग समझ में आए। कुछ इस तरीके से हमें इसे मोड़ देना है 90 डिग्री पे और इसे मोड़ देने के बाद इन दोनों को हम नीचे बल्ब में चिपका देंगे और जो हमारी जो मोटर में जो एल्यूमिनियम सीट हमने राउंड में लगाई हुई है उन दोनों को ये दोनों वायर टच करने चाहिए। तो ब्लैक में हम ब्लैक को टच करा देंगे और रेड में रेड को। तो इस तरीके से टच करनी चाहिए। अगर टच नहीं करेगी तो आप एल्यूमिनियम सीट को और ज़्यादा मोड़ देना थोड़ा, जिससे कि वो उसमें टच करने लगेगी। तो इस तरीके से हमें इसे कंप्लीट कर देना है। तो इसे आप फ्रेंड ध्यान से देख लो ता, ताकि आप लोग के समझ में आ जाए कि किस तरीके से मैंने कनेक्शन दिया है। अभी जो मोटर की वायर है और जो एलईडी की वायर है उन दोनों को हम आपस में इस तरीके से कनेक्ट कर देंगे। दोनों को हमें पैरेलल में कनेक्ट करना है और ये हमारा इस तरीके से यहाँ पे आप देख सकते हो जो इसके पीछे की वायर है, यहाँ पे मैंने जो तार वाला टेप होता है उसे मैंने लगा दिया है और इसे मैंने जो मोबाइल का जो चार्जर होता है उसे मैंने कनेक्ट कर दिया है। और यहाँ पे आप देख सकते हो ये चलाने पे कुछ इस तरीके का दिखेगा। लेकिन फ्रेंड्स अभी रुको, अभी तो मैं बहुत तरीके से इसे चला के दिखाने वाला हूँ। अभी आपने तो रूम में देखा ही नहीं कि ये रूम पे चलाने में कितना अच्छा लगता है। तो यहाँ पे सबसे पहले आप देख सकते हो जो इसकी आगे की जो कैप है मैंने दो तरीके के बनाया है, क्योंकि मैं हमेशा एक्सपेरिमेंट करता रहता हूँ। मुझे दोनों में जानना था कि दोनों में किस तरीके की लाइट अच्छी लगती है। तो ये जो आप ब्लैक वाला देख रहे हो इसमें सारी लाइट ढक जाएगी, जो होल में से केवल हमारा लाइट निकलेगा केवल वही दिखेगा। तो ये जो ब्लैक वाला है ये ज़्यादा अच्छा है। आप लोग अगर बनाना तो ब्लैक वाले को बनाना, उसके ऊपर ब्लैक कलर से पेंट कर देना। तो यहाँ पे आप देख सकते हो सारी रोशनी को ढक दिया, केवल होल में से जो रोशनी बाहर निकली केवल वही दिख रही है। तो अभी चले फ्रेंड्स मैं इसे आप लोग को रूम में भी एक बार चला के दिखा दे रहा हूँ। तो यहाँ पे मैंने रूम में इसे पंखे पे लटका दिया है। तो अभी कुछ लोग कहेंगे कि भाई ये फेक वीडियो है, ये जो तुमने बनाया था ये वो लाइट नहीं, ये खरीदी हुई लाइट है। तो मैं अभी आप लोग को वो भी दिखा दूंगा लास्ट में। तो सबसे पहले आप लोग इसकी रोशनी देख लो, कितनी अच्छी इसकी रोशनी लग रही है। यहाँ पे मेरा कंप्यूटर है, ये मेरा रूम है, मैं इसी में सोता हूँ, इसी में मैं अपना सारा काम, एडिटिंग का सारा काम करता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने बहुत सी चीज़ें बनाई हुई है। यहाँ पे मैंने बॉक्स का एक कार्टून बनाया है जो कि चेहरे पर ही मास्क की तरह पहनना होता है, तो उसे मैंने ऐसे ही बस मस्ती के लिए बनाया था, उसका मैंने वीडियो नहीं बनाया। और यहाँ पे मैं सोता हूँ। तो ये मेरा छोटा सा रूम है, इसी में ही मैं अपना सारा काम करता हूँ। तो कुछ इस तरीके से आप देख रहे हो इसकी रोशनी कितनी शानदार है, कितनी अच्छी रोशनी है। तो चलिए फ्रेंड्स अभी मैं आप लोग को दिखा दे रहा हूँ कि ये वीडियो फेक नहीं है, जो मैंने मशीन बनाई है ये वही मशीन चल रही है। तो चलिए अभी यहाँ पे मैं लाइट्स को ऑन कर रहा हूँ। देख सकते हैं मैंने वीडियो को स्किप नहीं किया है, मैं डायरेक्ट उसके ऊपर फोकस कर रहा हूँ जो मैंने मशीन बनाया है। और यहाँ पे मैं लाइट को ऑन कर रहा हूँ और कैमरे के ब्राइटनेस को मैं थोड़ा कम कर दे रहा हूँ क्योंकि मैंने ब्राइटनेस को बढ़ाया था ताकि रोशनी दिखे। और यहाँ पर आप देख सकते हो सेम टू सेम ये वही मशीन है।
तो कुछ इस तरीके से ये हमारी मशीन काम करती है। और आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताना कि आपको ये वीडियो कैसी लगी, आप इसे बनाना चाहते हो या नहीं चाहते हो। मोटर की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी, आप वहां जाके मोटर परचेस कर सकते हो। तो I hope कि वीडियो आपको ज़रूर से अच्छी लगी होगी। वीडियो अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को शेयर करना मत भूलना। तो फिर मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।